आज तक 86 ट्रेन जा चुकी है लगबग हर हफते 10 दिन में एक ट्रेन जाती है बुजुर्गों को लेके सब लोग बहुत खुश हैं और 22 तारिख को जब वहाँ पे मंदिर का शुबारंब होगा तो उसके बाद हमारी कोशिश रहेगी कि आयोध्या के लिए ज्यादा से ज्या बजुर्गों को तीर थातरा करने के लिए भेजते हैं आज तक 86 ट्रेन जा चुकी है लगबग हर हफते 10 दिन में एक ट्रेन जाती है बुजुर्गों को लेके अब तक 86 ट्रेन जा चुकी आज 87 वी ट्रेन जा रही अगए और अभी जगे बेजते हैं आयोध्या जी है वहां पे तीर ठीटर करने के लिए उनको भेजते हैं और मैं कोशिश करता हूं कि उनको हर बार यहाँ पे रवाना करने के लिए शुक्कामनाई देने के लिए आऊँ अभी मैं मिला सबसे सब लोग बहुत खुश हैं और बाइस तारिख को जब वहाँ पे मंदिर का शुबारंब होगा तो उसके बाद हमारी कोशिश रहेगी कि आयोध्या के लिए ज्यादा से ज्यादा और ट्रेन हम लगा सकें ताकि लोगों में बहुत उत्सा है आयोध्या जी जाके रामलिल्ला के दर्शन करने के लिए तो प्रान प्रतिष्ठा क के बाद हम जे कोशिश करेंगे कि ज्यादा से ज्यादा लोग ज्यादा और ट्रेन जो हैं वो और देजी के लिए जा सके ». उनका एक लेटर आया था, उसके बाद हमने उनको फोन किया, उन्होंने बताया कि कोई परसनली इन्वाइट करने के लिए फाइनल इंविटेशन देने परसनली उनकी टीम आएगी, वो तो आई नहीं लेकिन ऐसा कोई बात नहीं, उसमें लेटर में उन्होंने लिखा है कि ब आया नहीं तो कोई बात नहीं, लेकिन मैं चाहता हूं कि अपनी धरम पत्नी और अपने बच्चों के साथ और मेरे माता पिता को भी बहुत ज्यादा चाव चड़ा हुआ है कि हमें जाके रामलला जी के दर्शन करने हैं, तो अपने माता पिता, अपनी धरम पत्नी अपने बच्चों के साथ में जाऊंगा, बाद में चले जाएंगे जब भी, एक बार यह भी हो जाए, बाइस तारीक में बहुत जादा, मतलब उन्होंने कहा था कोई देने के लिए आएगा, लेकिन अभी कोई आया नहीं, लेकिन उससे कोई फरक नहीं पढ़ता हुआ हुआ